Hello students, welcome to my nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmaceutics का chapter number one, lecture number one, जहां पे आज हम लोग समझेंगे थोड़ा सा history of pharmacy, pharmacy profession in India. आखिरकार इंडिया में pharmacy का प्रोफ-, आ, प्रोफेशन, पढ़ाई, इंडस्ट्री वगैरह वगैरह जो भी चीज़ से रिलेटेड है, किस तरीके से इंडिया में फली फूली और फाइनली आज जो स्टेज हम लोग देख रहे हैं वो कैसे आई इंडिया में। करें स्टार्ट। तो हिस्ट्री है बच्चों, थोड़ा सा अलर्ट रहेंगे, यहाँ पे काफी सारा डाटा है जो वन मार्क्स क्वेश्चन और तुम्हारे एमसीक्यू क्वेश्चंस के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो हिस्ट्री को हम लोग दो पार्ट में पढ़ेंगे। एक पार्ट है हमारे पास बिफोर इंडिपेंडेंस, यानी कि इंडिपेंडेंस से पहले, आजादी से पहले क्या pharmacy सेक्टर यानी कि क्या pharmacy की बातें स्टार्ट हो चुकी थी इंडिया में, तो आंसर है यस, काफी हद तक स्टार्ट हो चुकी थी। और आफ्टर इंडिपेंडेंस दोनों में क्या अंतर आया और क्या-क्या चीजें घटी हैं, और थोड़ा सा समझते हैं, ठीक है। तो कह रहा है before independence pharmacy profession in India. Independence से पहले की अगर हम बात करें तो कह रहा है the allopathic system came into India with the British traders. जो एलोपैथिक सिस्टम है, यानी कि एलोपैथिक मतलब जो आजकल हम दवाइयां खाते हैं, है ना, पैरासीटामोल वगैरह है, टैबलेट कैप्सूल खा रहे हैं, वो इंडिया में आया किसके साथ? ब्रिटिश ट्रेडर्स के साथ। ये बात सबको पता है। शुरुआत में जो ब्रिटिशर्स आए थे, अंग्रेज जो आए थे, वो यहाँ पर, अ, व्य-, व्यापार करने के लिए आए थे, है ना। बाद में फिर धीरे धीरे उन्होंने हमारे यहाँ पे क्या था, भोली वाली जनता का फायदा उठा करके उनको गुलाम बनाया। तो ठीक है, शुरुआत में वो ट्रेडर्स व्यापार करने के पर्पज से आए थे और उनके साथ साथ एलोपैथिक सिस्टम हमारी इंडिया में आया, एलोपैथिक आया। Who later become the rulers, है ना। ये ट्रेडर्स जो थे ब्रिटिश, वो बाद में क्या हो गए, रूलर हो गए, शासक, शासक बन गए, शासन करने लगे हमारे ऊपर। Under British rule, British rule के अंदर this system got state patronage. ये जो एलोपैथिक सिस्टम था उसको संरक्षण प्रत-, आ, प्रदान था, क्योंकि ये उनकी पद्धति थी, है ना, यानी कि उनका जो तौर तरीका था तो उसको संरक्षण प्र-, आ, प्राप्त था, यानी कि सहायता मिलती रहती थी किसको, एलोपैथिक सिस्टम को, ठीक है। At that time it was meant for ruling race only. ये जो सिस्टम था एलोपैथिक सिस्टम, ये केवल और केवल किसके लिए था, रूलिंग रेस, जो प्रजाति, रेस मतलब जैसे कि जो लोग रूल कर रहे हैं, शासन कर रहे हैं, ठीक है, उसमें राजा महाराजा सब लोग शामिल थे, उनके लिए केवल ये सिस्टम था। Later it descended to the people, बाद में धीरे धीरे ये एलोपैथिक सिस्टम आम जनता तक पहुंचा है। And became popular by the close of nineteen century, और धीरे धीरे उन्नीसवीं है ना ये सेंचुरी तक आते आते पॉपुलर हो गया आम जनता में भी। अब देखो, जब एलोपैथिक सिस्टम पॉपुलर होगा तभी तो कहीं ना कहीं फार्मास्यूटिकल की बातें होंगी। अगर आम जनता को कोई दिक्कत ही नहीं है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, या उनके पास तक एलोपैथिक सिस्टम पहुंचा ही नहीं है, तो फार्मास्यूटिकल को भी पहुंचने की जरूरत नहीं थी, ठीक है। आगे आते हैं, बिफोर 1940, 1940 से पहले की बात कर लें अगर हम लोग, initially all the drugs were imported. शुरुआत में सारे के सारे ड्रग्स क्या होते थे, इंपोर्ट होते थे, बाहर से मंगाए जाते थे, इंडिया में कुछ नहीं था।
फ्रॉम यूरोप, और आते कहां से थे? यूरोप से आते थे, ठीक है। लेटर बाद में some drugs of this system began to be manufactured in this country. कुछ समय के बाद कुछ ड्रग इंडिया में हमारे बनने लगे, ठीक है। 1901 की बात है, 1901, establishment of Bengal chemical and pharmaceutical works, है ना। इंडिया में बनने के लिए फैक्ट्री चाहिए होगी, तो पहला जो यहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट हुआ है Bengal chemical and pharmaceutical works Calcutta में बाय आचार्य पीसी रे, ठीक है ना। अब ये चीज इंपॉर्टेंट है बच्चों, किसके लिए? वन मार्क्स क्वेश्चन तुम्हारा, सबसे पहले कौन स्टेब्लिश किया, या एमसीक्यू क्वेश्चन के लिए मैंने बताया ना क्या चीज इंपॉर्टेंट है, यहां से लेके चलेंगे। 1903 में एक small factory at Parel Bombay में स्टेब्लिश हुई बाय प्रोफेसर टी के गुर्जर। अब ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं जितना इंपॉर्टेंट ये है, पहली और आखिरी चीजें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, ठीक है ना। 1903 की बात करें, अच्छा ये हो गया। 1907 की बात करें, Alembic chemical works at Baroda by professor T K Gujjar, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। 1907 में एलेम्बिक केमिकल वर्क्स बड़ौदा में स्टेब्लिश की गई by professor T K Gujjar. Now drugs were mostly exported in crude form and imported in finished form, ठीक है ना। ये कहीं ना कहीं एक मेजर प्रॉब्लम है हमारी जो कंट्री है, यहाँ पर ना दवाइयां तो बहुत सारी हैं, मतलब क्रूड फॉर्म में, कच्ची फॉर्म में, है ना। जैसे कि मान लो नीम का पत्ता तोड़ लिया, उसमें से कोई केमिकल निकाल लिया, तो क्रूड फॉर्म में, कच्चे रूप में दवाइयां बहुत सारी मौजूद हैं। अब फिनिश्ड फॉर्म कौन सी होती है? उसको जब हमने टैबलेट या कैप्सूल का रूप दे दिया तब वो बनती है क्या? फिनिश्ड फॉर्म, यानी फाइनली बनके तैयार हो गई। तो होता क्या था, जब यहां से कोई चीज एक्सपोर्ट हुई, कच्चा है ना, कच्चा माल एक्सपोर्ट हो गया, फिर वो टैबलेट या कैप्सूल के रूप में बन के वापस आया, तो ऑब्वियसली बात है वो चीज क्या हो जाएगी, महंगी हो जाएगी। आज भी ये एक समस्या है, ठीक है, समझेंगे इसको, थोड़ी और बातें होंगी इसकी सेकेंड ईयर में जाकर के आगे आते हैं। In the absence of any restriction, उस समय कोई वो तो था नहीं, रूल रेगुलेशंस, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं थे। ऑन क्वालिटी, क्वालिटी पर भी कोई बाउंडेशन नहीं थी, जिसका मन आ रहा है जैसा मन आ रहा बना रहा है। क्वालिटी ऑफ ड्रग्स इंपोर्टेड, जो क्वालिटी ऑफ ड्रग इंपोर्ट की जा रही थी उसके ऊपर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं था, बेकार घटिया क्वालिटी कुछ भी आ रहा था। मैन्युफैक्चरर अब्रॉड टुक एडवांटेज, जो विदेशी मैन्युफैक्चरर थे उन्होंने एडवांटेज लिया ऑफ द सिचुएशन का, इस सिचुएशन का कि भाई हमारी कंट्री में जाता है, कोई देखने वाला है नहीं, घटिया माल भेज दो, ठीक है, घटिया माल को भी अच्छे रुपए में भेजो। द कॉन्सिक्वेंस, कॉन्सिक्वेंस मतलब परिणाम वर एज फॉलो, उसके परिणाम ये हुए, foreign manufacturer dumped inferior quality medicine, जो बेकार क्वालिटी की मेडिसिन था उसको डंप करती गई हमारी कंट्री में। एंड अडल्ट्रेटेड ड्रग्स, अडल्ट्रेटेड मतलब होते हैं जिसमें मिलावट होती है। Market were full of all sorts of useless, all sorts मतलब हर प्रकार के, मार्केट में हर प्रकार का useless and deleterious drug, deleterious मतलब जो नुकसानदायक ड्रग है, were sold by unqualified man. और बेच कौन रहे हैं? अनक्वालिफाइड मैन, उनको क्वालिफिकेशन ही नहीं है, उन्हें पता ही नहीं कुछ ड्रग के बारे में, बेचा बेच में लगे पड़े हैं।
देख लो ना आजादी से पहले क्या हालत चल रही है। नाउ ये सब जो हालात ऐसे पैदा हो गए जब लोगों की जान पे बनाई, लोग मरने की कगार पे आने लगे। एक कांड हुआ था उसमें काफी सारे लोग मर गए थे, तब जाकर के फाइनली जागी, ठीक है ना, यहाँ के लोगों ने थोड़ा सा आंदोलन वगैरह टाइप का किया, तब जाकर के ये लोग क्या हुए, थोड़े से जागरूक हुए और उनके आंदोलन की वजह से फाइनली एक कमेटी बैठाई गई, ठीक है ना। तो ड्रग इंक्वायरी कमेटी, बात समझ में आई। अब जो ड्रग इंक्वायरी कमेटी बनती है, देखो क्या है ये, अब ये इंपॉर्टेंट है। Government of India on 11th August 1930 appointed a committee under the chairmanship of late colonel R N Chopra, ठीक है, आर एन चोपड़ा की उसकी अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई गई to see into the problem. ये समस्या देखने के लिए ना, इतने सारे लोग मर गए, ड्रग वगैरह बेकार बेकार आ रहा है, problem of pharmacy in India and recommended the measures to be taken, और कहा कि कुछ रिकमेंडेशन दो, कुछ बताओ कि हम लोग क्या स्टेप लें कि ये चीज अच्छी हो सके, pharmacy का प्रोफेशन इंडिया में अच्छा हो सके। अब देख रहे हो ना, कोई भी कुछ भी बना रहा था तो चीजें बेकार थी, ठीक है। दिस कमेटी, ये जो कमेटी बनी, पब्लिश इट्स रिपोर्ट इन 1931। 1931 में इस कमेटी ने क्या किया, अपनी रिमोट, रिपोर्ट पेश की। इट वॉज रिपोर्टेड दैट, इसने रिपोर्ट किया, there was no recognised specialised profession of pharmacy. हमारी कंट्री में तो कोई खास ऐसा पेशा ही नहीं है pharmacy के नाम का, लोग तो बस कोई भी आ रहा बेच रहा है, ठीक है। A set of people known as compounder were filling the gap. ऐसे लोग जिनको कंपाउंडर कहा जाता है, पुराने टाइम पे जो कंपाउंडिंग करते दवाई मिला के दे दिया, उन्हें कंपाउंडर बोल दिया जाता था, वो लोग pharmacy का काम कर रहे हैं, ठीक है। ये इसने अपनी रिपोर्ट में लाके दे दिया। अब क्या हुआ, जस्ट आफ्टर द पब्लिकेशन, जब ये रिपोर्ट पब्लिश हुई of the report, professor M L Shroff, अब जब ये प्रोफेसर थे, professor Mahadeva Lal Shroff initiated pharmaceutical education at the university level in the Banaras Hindu University. अच्छा, इन्होंने कहा ऐसी बात है, चलो भैया हम वो वहां पर प्रोफेसर है, उन्होंने कहा अब हम यहाँ पर एक एजुकेशन सिस्टम चालू करेंगे जिसके अंदर pharmacy पढ़ाएंगे। इन्होंने फिर 1935 में United Province Pharmaceutical Association was established which later converted into Indian Pharmaceutical Association, है ना। तो ये सब देखते हुए प्रोफेसर महादेव लाल ने वहां पे एजुकेशन स्टार्ट किया। प्लस 1935 में एक यूनाइटेड प्रोविंस फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन बनी, ठीक है, जिसका गठन हुआ, जो बाद में इंडियन फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन आईपीए में कन्वर्ट होगी। The Indian Journal of Pharmacy was started by professor M L Shroff. जो इंडियन जर्नल, जो मैगजीन वगैरह आती है, जर्नल समझते हो ना, मोटी मोटी किताबें से मतलब एक मैगजीन टाइप की आती है, उसको स्टार्ट किया प्रोफेसर एम एल श्रॉफ ने इन 1939। अब ये सारी डेट्स क्या है, इंपॉर्टेंट डेट्स होगी हमारी इंडियन हिस्ट्री में, कुछ खास घटा ये।
All India Pharmaceutical Congress, All India Pharmaceutical Congress Association was established in 1940। Congress क्या होता है? एक तरह का सम्मेलन है ना, समिति टाइप की रहती है। तो फार्मास्यूटिकल सम्मेलन association was established in 1940। The pharmaceutical conference, conference मतलब meeting, held its session at different places to publicise pharmacy as a whole, ठीक है ना। तो फार्मास्यूटिकल कॉन्फ्रेंस होती रहती है, ये करवाती रहती है जगह जगह पे, जिससे कि pharmacy का अच्छे से क्या हो, प्रचार हो कि pharmacy क्या चीज़ है और क्या इसके अंदर होने चाहिए। अब ये सारी घटना घट जाती है यहाँ पर। फिर 1937 आता है, ठीक है, ये थोड़ा सा एडवांस चले गए हम लोग, वापस आते हैं 1937 में। Government India brought import of drug bill, कि अब भैया इंपोर्ट यानी कि बाहर से दवाइयां आ रही हैं, ठीक है, कोई भी चीज खराब नहीं लेंगे हम। उसने बिल पास कर दिया। लेटर is what withdrawn. अच्छा, उस समय कौन थी? विदेशी हुकूमत थी, तो उन्होंने उसको वापस कर लिया। क्यों? उनका फायदा नहीं था इसमें। तो क्या हुआ, इन्होंने ये बिल को वापस करवा दिया, ठीक है। 1937 की बात है ये। आगे आते हैं, अब क्या हुआ उसके बाद, फिर आता है 1940, गवर्नमेंट ब्रॉट ड्रग बिल। पहले क्या लाया ये यहाँ पर, ये इंपोर्ट ड्रग बिल, और उसने कहा कोई बात नहीं, हम एक बड़ी चीज लेके आएंगे, ड्रग बिल लिया है, brought drug bill to regulate the. अब इस बिल ने पहले तो इंपोर्ट ही था, अब इंपोर्ट, मैन्युफैक्चर जो बनाएंगे, सेल जो बेचेंगे, डिस्ट्रीब्यूट करेंगे इन ब्रिटिश इंडिया, उन सबके ऊपर नकेल कस दी कि आओ तुम, हमने अब बिल पास कर दिया, इसके अकॉर्डिंग तुम सारा काम करोगे। अब चाहे वो इंपोर्ट का काम होगा, चाहे मैन्युफैक्चर का काम होगा, चाहे सेल का काम होगा, चाहे डिस्ट्रीब्यूशन का काम होगा, ठीक है। This bill was finally adopted as drug act of 1940। Finally इस बिल ने किसका रूप ले लिया? ड्रग एक्ट का रूप ले लिया इसने 1940 में। 1941 में the first drug technical advisory board, DTAB, first drug technical advisory board. देखो बच्चों यही नाम है सारे खास खास, ठीक है ना। हिस्ट्री में, हिस्ट्री पूरी, क्योंकि तुम्हारे अब क्वेश्चन कैसे आ रहे हैं, पैटर्न देख ही लिया होगा, पैटर्न देख लिया। जिन लोगों को पैटर्न नहीं पता वो लोग क्या डालेंगे, new exam pattern, new exam pattern, आगे डालो क्या, माइंड Nurture, मतलब आगे डाल देना d.Pharm का न्यू एग्जाम, पता नहीं किसका खोल के बैठ जाओ तुम लोग। d.Pharm new exam pattern, आगे क्या डालोगे, माइंड Nurture. तो नया एग्जाम का पैटर्न क्या है बच्चों, वो तुम्हारे सामने वीडियो खुल जाएगी, वो वीडियो तुम्हारे सामने खुल जाएगी और वहां पे तुमको वो वीडियो मिल जाएगी कि नया एग्जाम का पैटर्न क्या है। तो तुमको पता चलेगा नए एग्जाम में 1 marks, 2 marks, 3 marks and 5 marks question है केवल। एंड इवन जो 5 मार्क्स के क्वेश्चन है ना वो भी टूट के आ रहे हैं 2 मार्क्स और 3 मार्क्स में। तो क्वेश्चन बहुत लेंदी लिखने वाला पैटर्न अब कहीं ना कहीं खत्म सा हो गया। हमको चीजें टू द पॉइंट मिलेंगी, ठीक है ना, अंदर की छोटी छोटी चीजें पूछी जाएंगी। और 1 मार्क्स, इस 1 मार्क्स में तुम्हारे पास क्या रहेगा, MCQ and fill in the blanks.
है ना। वन मार्क्स वाले में क्या आता है तुम्हारे पास, एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है। तो कोई भी टॉपिक है, अगर मेरे लेक्चर देखना चाहते हो तो कोई भी टॉपिक है, उस टॉपिक का नाम डाल के आगे क्या लिख दोगे, माइंड Nurture लिख दोगे, तो वो टॉपिक तुमको मिल जाया करेगा। पक्का देख लेना एक न्यू एग्जाम पैटर्न, ठीक है ना, किस तरह से एग्जाम आने वाला है। ओके, आगे आते हैं। तो drug technical advisory board establish होगी under this act was constituted. Constituted मतलब बनी, ठीक है ना, किस एक्ट के अंदर, ड्रग एक्ट 1940 के अंदर। Central drug laboratory CDL, very important, was established in Calcutta. CDL कहां पर है, कलकत्ता में, पता होना चाहिए। 1945 में क्या हुआ, drug rule under the drug act of 1940 was established. Drug rule बन के आया। अच्छा, अब ये ड्रग रूल क्या है, इसमें बहुत ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। सेकेंड ईयर में pharmacy लॉ एंड एथिक्स पढ़ोगे, वहां पे सारे रूल आएंगे धीरे धीरे करके डिटेल में, तो उनको ही हम डिटेल में पढ़ेंगे। यहाँ सार में कि सबके अंदर क्या है यहाँ पे जाने की जरूरत नहीं है, केवल समझो कब कौन सा लॉ आया जो कि इंपॉर्टेंट थे, ठीक है, क्योंकि हिस्ट्री पढ़ रहे हैं। The drug act has been modified from time to time. ये ड्रग एक्ट है 1940 वाला, समय समय पे मॉडिफाई होता रहता है जैसे जैसे जरूरत पड़ती रहती है। एंड एट प्रेजेंट, और आज के समय the provisions of the act cover cosmetic and Ayurvedic, Unani, homeopathy. आज के समय ये जो एक्ट है सारे प्रोविजन कॉस्मेटिक का, आयुर्वेदिक का, यूनानी का, होम्योपैथिक का, सबका कवर करता है। मेडिसिन इन सम रेस्पेक्ट, ठीक है ना, सारी चीजें अब इसके अंदर कवर होती हैं। द मेडिसिन अगर कहीं पे वर्ड जुड़ा है, दवाइयां चाहे जहां मर्जी की हो, चाहे आयुर्वेदिक हो, चाहे यूनानी हो, चाहे होम्योपैथिक हो, सब इसके अंडर आएंगी, सब की सब इसके हिसाब से काम करेंगी, ठीक है। 1945 की बात करें, government brought the pharmacy bill, ये देखो, ठीक है, गवर्नमेंट pharmacy बिल लेके आए to standardise the pharmacy education in India. अब जाकर के एजुकेशन की बातें चलने लगी, ठीक है। उन्होंने एक बिल पास कर दिया, उन्होंने वहां पे स्टार्ट कर दिया था pharmacy education, no doubt M L Shroff ने, ठीक है ना। तो लेकिन pharmacy बिल अब पास होता है। 1946 में द इंडियन फार्माकोपियल लिस्ट, देखो अब 45 के बाद 46 आ गया। अब ये फार्माकोपिया क्या होता है, सेकंड देन थर्ड लेक्चर, जो थर्ड लेक्चर आएगा उसमें फार्माकोपिया के बारे में समझेंगे। Pharmacopoeial list was published under the chairmanship of late colonel R N Chopra. It contain list of drugs in use in India, ठीक है ना। तो फार्माकोपियल लिस्ट एक तरह समझ लो कि ऑल इसेंशियल मेडिसिन का एक तरह का बुक थी ये, ठीक है, use in India at that time which were not included in British pharmacopoeia. ये उन दवाइयों की लिस्ट थी जो ब्रिटिश फार्माकोपिया में इंक्लूडेड नहीं थी। बात समझ में आ रही है? अब ये कहानी यहां तक घट गई 46, अब आगे आते हैं। देखो अब मिली जुली कहानी चल रही है, 36, 46 आ गया लगभग लगभग। अब यहाँ पे pharmacy प्रोफेशन की बात हो रही है आफ्टर इंडिपेंडेंस, ठीक है। In India formal pharmacy education leading to degree began with the introduction of a 3 year bachelor of pharmacy B pharm at Banaras Hindu University. देखो उन्होंने उस समय यहां पे स्टार्ट कर दिया था ये, है ना। हम्म, पीछे आ जाएं, ये, ये इन्होंने यहां पे स्टार्ट कर दिया था जस्ट आफ्टर द पब्लिकेशन। जैसे ही इन्होंने कहा वैसे यहां पर इन्होंने फार्मास्यूटिकल एजुकेशन को स्टार्ट कर दिया था एम एल श्रॉफ ने वहां पर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में। क्लियर है? ठीक है। और पीछे उसके बाद क्या हुआ, ठीक है, सबसे पहले जो बी फार्म था हमारे पास वो 3 ईयर का कोर्स था, क्लियर है, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में था। The pharmacy education pattern was based on the instruction provided by the pharmaceutical society of Great Britain. तो क्या कह रहा है, जो एजुकेशन का पैटर्न था वो किसके ऊपर बेस्ड था, किसके ऊपर आ-, आधारित था, जो इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड किए गए थे pharmaceutical society of Great Britain, मतलब कि अभी भी इंडिया का कुछ नहीं था, उनके हिसाब से सारा पैटर्न था। Formal training of compounder was started in 1881 in Bengal. Formal training of compounder, भाई जो कंपाउंडर थे, कंपाउंडर कौन होते हैं, जो बताया था ना मैंने, जो दवाइयों को बना बनो के दे देते हैं, उनकी भी ट्रेनिंग स्टार्ट कराई गई 1881 में बंगाल में, ठीक है। अब बात करते हैं कुछ father of pharmacy in India कौन कौन रहे हैं। The father of pharmacy in India Mahadev Lal Shroff was born in, इनको फादर ऑफ pharmacy कहा जाता है। क्यों? अब देखा ही तुमने, इन्होंने क्या किया था, pharmacy का कोर्स स्टार्ट किया था। इन्होंने क्या किया था, pharmacy का कोर्स स्टार्ट किया था। Was born on six March 1902, ठीक है, एट दरभंगा इन बिहार, ठीक है ना। तो अब यहां से क्वेश्चन आ सकता है, who is the father of pharmacy in India, ठीक है। He was not a trained pharmacist, वो एक ट्रेन्ड फार्मासिस्ट तो नहीं थे, but he introduced and led pharmaceutical education and pharmaceutical industries towards the success in India. वो ट्रेन तो नहीं थे, बट उनके जो कार्य थे, उनके जो उन्होंने काम किए, वो फार्मास्यूटिकल एजुकेशन को और फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री को इंडिया में सक्सेस की तरफ ले गए, ऊंचाइयों पर ले गए। बात समझ में आ रही है? आगे आते हैं। During his time as a professor at Banaras Hindu University, जब वो प्रोफेसर की तरह काम कर रहे थे, कहां? बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में, ही started a separate branch of pharmaceutical sciences at BHU for the first time ever in India in 1932। उन्होंने फार्मास्यूटिकल साइंस की एक अलग ही ब्रांच स्टार्ट करी, ठीक है, 1932 की बात है। First ही इंट्रोड्यूस फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, सबसे पहले उन्होंने क्या इंट्रोड्यूस किया? Pharmaceutical chemistry as the principal subject, main subject in the BSc course. Then 2 year later, 2 साल के बाद, ही proposed an integral 2 year BSc course with the subject pharma chemistry. उसके बाद फिर 2 साल का एक कोर्स और, जिसको हम फार्मा केमिस्ट्री कहेंगे, फार्मेसी एंड फार्माकोग्नोसी, है ना, मिला करके तीनों। It was later turn into a complete 3 year B pharm course. बाद में क्या हो गया, ये एक कंप्लीट 3 ईयर का बी फार्म कोर्स बन गया at BHU for first time in India. बात समझ में आ रही है किस तरीके से शुरुआत देखो कैसे हुई है। आज हम लोग क्या सब्जेक्ट पढ़ते हैं, उस टाइम पे कहाँ अच्छा एक को जोड़ा, फिर दूसरे को जोड़ा, फिर लो बाद में आकर के कुछ और चीजें घटी होंगी और इन्होंने पूरा वो कोर्स के रूप में प्रोवाइड करवाया यूनिवर्सिटी में। B Pharm course was in 1944 at the Punjab University Lahore, now in Pakistan. Punjab University जो लाहौर में थी, जो कि अब लाहौर तब पाकिस्तान में चला गया। The B Pharm course at BHU was industry oriented. जो बीएचयू में था वो कैसा था? इंडस्ट्री ओरिएंटेड था।
इंडस्ट्री को लेकर के फोकस करके था। While that at Punjab University was oriented towards the pharmacy practice, यानी कि जो पंजाब में था उस समय, ठीक है ना, वो pharmacy प्रैक्टिस को लेकर फोकस करता था। जो बीएचयू में चलाया था वो इंडस्ट्री को लेकर के, क्योंकि इंडस्ट्री में जॉब का थोड़ा सा रहता था तो उसको लेकर के फोकस कराया गया जाता था वहां पर। दो यद्यपि the profession was oriented towards the pharmacy practice at the introductory stage, शुरुआती स्टेज में तो क्या होता था, pharmacy प्रैक्टिस के बारे में सिखाया जाता था शुरुआती स्टेज में, बट एज it grew, जैसे जैसे आगे बढ़ा, it became more industry oriented. धीरे धीरे किस, किसकी तरफ झुक गया, ये इंडस्ट्री ओरिएंटेड हो गया क्योंकि जॉब की जरूरत थी। This bent lead to the development of the modern India pharmaceutical industry, और इसकी वजह से जो आज हम मॉडर्न फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री देख रहे हैं इंडस्ट्री, वो आज डेवलप हुई है, which is now the third in terms of volume. अब पूरी ऑल ओवर वर्ल्ड में आज हम लोग वॉल्यूम वाइज बात करें कितना प्रोडक्शन है, ठीक है ना, that is third in number, हम लोग थर्ड नंबर पे हैं। बात समझ में आ रही है? तो देखो बच्चों हिस्ट्री है, हिस्ट्री में दो दो चार चार पॉइंट सबसे निकाल के रख लेने हैं, ठीक है। पांच नंबर का क्वेश्चन आता है, अदरवाइज बहुत ज़्यादा संभावना होती है कि क्या होता है क्वेश्चन बीच में से आते हैं, जो है ना, खास खास कौन कौन कब कब क्या क्या घटा, वहां से क्वेश्चन ज़्यादातर आते हैं। अब professor Shroff started the M Pharm, इन्होंने एम फार्म एजुकेशन भी स्टार्ट की कब, 1940 में एट बीएचयू में। He left BHU in 1943, 1943 में उन्होंने बीएचयू छोड़ दिया to join Birla Brothers as the chief chemist and research officer, ठीक है ना, उन्होंने बिरला ब्रदर को ज्वाइन किया एज द चीफ केमिस्ट और रिसर्च ऑफिसर के रूप में। Still his efforts and interest earned him to position of principal at BITS Pilani. उसके बाद भी क्या किया इन्होंने, जो उनका कोशिश थी और जो उनका इंटरेस्ट था उसकी वजह से जाकर के वो फाइनली बिट्स पिलानी में जाके प्रिंसिपल बन गए। And he successfully introduce pharmacy education at a degree level. और फाइनली वो क्या हुआ, उनका झुकाव था इस तरफ कि एजुकेशन को लेकर कुछ करना है, ठीक है ना। तो फाइनली उन्होंने एजुकेशन को डिग्री लेवल पे लेके गए फॉर द नेक्स्ट फाइव ईयर। अगले पांच साल तक उन्होंने इसके ऊपर काम किया और उसको डिग्री लेवल पे लेके गए। बिफोर इंडिया गेन इंडिपेंडेंस, इससे पहले कि इंडिया को आजादी मिलती, there were three institutions offering pharmacy degree programme. Central university थी ये, सेंट्रल मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन थी ये। कौन कौन सी थी, 1937, 44 और 47 में, ठीक है। तो क्या क्या, department of pharmaceutical engineering, institute of technology, Banaras Hindu university Varanasi में थी। 1944 में university in state of pharmaceutical sciences Punjab university Chandigarh में थी ये। और 1947 में LM college of pharmacy Ahmedabad private था ये। ये कैसा कॉलेज था, ये प्राइवेट था, ये स्टेट गवर्नमेंट के थे दोनों कॉलेज। तो तीन इंस्टीट्यूट हमारे पास आ चुके थे आजादी के वक्त तक, ठीक है ना। अब बात करते हैं आजादी के बाद की।
After independence, after independence pharmacy profession in India, इसको समझना थोड़ा सा। At independence in 1947, India inherited a system for the pharmacy profession from the British rulers that was unorganized. उसने इनहेरिट किया, पाया है ना, जैसे कि बच्चा माँ बाप से अपने गुण पाता है, वैसे इंडिया ने जो pharmacy सिस्टम पाया वो ब्रिटिश का बना बनाया सिस्टम था, है ना। भले यहाँ पे हमारे प्रोफेसर लोगों ने काम किया, लेकिन वो कहीं ना कहीं रूल रेगुलेशन उनके अधीन था एक तरह से, है ना। तो उनके जैसा सिस्टम चल रहा था, कुछ हम लोगों ने उसमें नया करने की कोशिश की, वो हो नहीं पाया उस हिसाब से। तो इनहेरिट करना मतलब पाया a system for the pharmacy profession from the British ruler that was, और ये अनऑर्गेनाइज था भाई, उन्हें क्या मतलब पड़ा था, ठीक है, अनऑर्गेनाइज था, ऑर्गेनाइज नहीं था। And there was no legal restriction, उसके ऊपर कोई भी कानूनी वो, वो, रो, वो नहीं थी, रोक टोक नहीं थी। On the practice of pharmacy, pharmacy practice में कोई भी कानूनी रोक टोक नहीं थी। आज की डेट में अगर आपने बिना लाइसेंस के दुकान डाल लेते हो तो जेल हो जाएगी आपको, है ना। The concept of pharmacy practice was not realised until after independence was gained. Actual जो pharmacy का प्रैक्टिस था वो इंडिपेंडेंस के बाद ही समझ में आया। 1948 में the pharmacy act 1948 was enacted, है ना, जो pharmacy एक्ट 1948 वो आया अस्तित्व में हमारे, ठीक है, as the nation's first minimum standard of educational qualification for pharmacy practice to regulate the practice, education and profession of pharmacy. इस लॉ ने फाइनली आकर के एक मिनिमम स्टैंडर्ड डिसाइड किया कि एजुकेशन ये होगी, ठीक है, एजुकेशन में ये सब सब्जेक्ट होंगे, प्रोफेशन के लिए, pharmacy प्रोफेशन के लिए मिनिमम इतनी रिक्वायरमेंट है, इतनी डिग्री होनी ही चाहिए। बात समझ में आ रही है, ठीक है, आगे आते हैं। अब एजुकेशन लेकर थोड़ी बातें हो रही हैं यहाँ पर। 1948 pharmacy एक्ट 1948 पब्लिश हुआ। 1948 में Indian pharmacopoeial committee was constituted. जो इंडियन फार्माकोपियल कमेटी थी जो फार्माकोपियल बनाएगी वो बनी under the chairmanship of late B N Ghosh, ठीक है ना, तो ये याद रखेंगे। 1949 में pharmacy council of India PCI का एस्टेब्लिशमेंट हुआ। अब तो सब जानते हो पीसीआई को, है ना, आज की डेट में कौन नहीं जानता पीसीआई को, पता है ना। PCI was established under pharmacy act 1948, ठीक है। 1954 में education regulation have come in force in some states but other states lagged behind. कुछ स्टेट में तो एजुकेशन रेगुलेशन आ गया। एजुकेशन रेगुलेशन का मतलब जो एजुकेशन को क्या करेगी, रेगुलेट करेगी कि एजुकेशन को कैसे चलना है और क्या-क्या एजुकेशन में होना चाहिए, ठीक है। लेकिन कुछ स्टेट्स जो थे वो लैग्ड बिहाइंड, लैग्ड मतलब पीछे रह गए। 1954 ड्रग्स एंड मैजिक रेमेडीज, है ना, ड्रग्स एंड मैजिक रेमेडीज, ये सब डिटेल में पढ़ोगे सेकंड ईयर में। ऑब्जेक्शनेबल, ऑब्जेक्शनेबल एडवर्टाइजमेंट, है ना, act 1944 was pass to stop misleading advertisement, example cure all pills. जैसे कि आज की डेट में तुम्हें बताऊं, शायद तुम लोगों को पता होगा, फेयर एंड लवली जो एक ब्रांड है उसके ऊपर केस हो गया बड़ा तगड़ा, याद है? उसका नाम अब फेयर एंड लवली नहीं रहा, किस किसको पता है? कमेंट करना मेरे को, ठीक है ना। एक तरह से वो मिसलीडिंग था कि आप इसको लगाओगे तो गोरे हो जाओगे, तो वो जो मिसलीडिंग वाले कॉन्सेप्ट है ना, इस दवाई को खाओगे तो ऐसा हो जाएगा, ये जो ऐसी चीजें प्रचार की जाती हैं उनको मैजिक रेमेडी, जादुई चीजें हैं, जो कि पॉसिबल नहीं है ना, हम सबको पता है आज की दुनिया में जादुई चीजें नहीं होती हैं, ठीक है। अब किसी के अंदर अंधविश्वास भरा हो तो अलग बात है कि हाँ उसका ऐसा हो गया, उसका ऐसा आ गया, हर काम के पीछे कोई ना कोई चीजें होती हैं, ठीक है। तो ड्रग्स एंड मैजिक रेमेडीज आई हमारे उसमें, क्या कहते हैं, रूल में। देन 1955 में medicinal and toilet preparations excise duties act 1955 was introduced to enforce uniform duty for all state for alcohol products, ठीक है ना। तो मेडिसिनल टॉयलेट प्रिपरेशन आ गया 1950, ठीक है। उसके बाद तो क्या आया हमारे पास, ठीक है, excise duty act 1955 was introduced to enforce uniform duty for all state for alcohol product, है ना, क्योंकि ऐसा था कि हर एक चीज में अल्कोहल का इस्तेमाल हो रहा था, उसके लिए ये वाला आ गया। 1955 में first edition of Indian pharmacopoeia was published, पहली बार 1955 में इंडियन फार्माकोपिया पब्लिश्ड हुई। अगेन इंपॉर्टेंट, ये वाली डेट का इस्तेमाल हम लोग जब फार्माकोपिया पढ़ेंगे तो वहां पे भी करेंगे। डीपीसीओ अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है ना, द डीपीसीओ ड्रग्स, ये हटा देंगे, ड्रग प्राइसेस कंट्रोल ऑर्डर, ठीक है ना, drug prices control order was first passed in 1966 and then revised in 1970, 79, 87, 95, 2013, issued under the essential commodities act. किसके अंडर इसको इश्यू किया गया था? इसेंशियल कमोडिटी एक्ट के अंदर, है ना। द ड्रग प्राइसिंग कंट्रोल, जो ड्रग के प्राइस को कंट्रोल करेगा, ठीक है ना, ऐसा नहीं कोई मनमाने तौर से कोई भी किसी भी किसी भी रेट पे बेच रहा है। नाउ 1985 में आया narcotic and psychotropic substance act, ये बहुत जो बहुत जरूरी इंपॉर्टेंट वाले हैं, उनका ही डिस्कशन है यहाँ पर। Has been enacted to protect society from the dangers of addictive drugs. ऐसे ड्रग्स जो खाने के बाद लत लग सकती है, ठीक है, उनकी आदत पड़ सकती है, उनके लिए एक्ट आया। ड्रग पॉलिसी आई, ड्रग पॉलिसी 1978 एंड ड्रग पॉलिसी 1986, ठीक है ना, एंड ठीक है ना इन सितंबर 1994, ठीक है ना, <clears throat> यहाँ लिखा हुआ है, and in September 1994 the new drug policy was announced, एक नई ड्रग पॉलिसी अनाउंस की गई। 2002 में फार्मास्यूटिकल पॉलिसी 2002 not implemented, कोर्ट केस है ये, ठीक है ना। तो क्या हुआ, ये आया हमारे पास। 2012 में national pharmaceutical pricing policy, national pharmaceutical pricing policy NPPA 2012 seeks to replace the drug policy, ये आई जिससे कि इसने क्या किया, जो ड्रग पॉलिसी थी हमारी उसको क्या कर दिया, रिप्लेस कर दिया, ठीक है, उसकी जगह पे इसको लगा लिया। अब यहां पे कुछ नोट करने वाली बातें हैं जिसको हमें ध्यान रखना है बहुत कायदे से, और वो चीजें क्या हैं आओ देखते हैं। National pharmaceutical pricing policy is the policy governing the price control and DPCO is the order by which price control is enforced.
ये पॉलिसी प्राइस को कंट्रोल करती है और डीपीसीओ वो ताकत है जो इसको कंट्रोल करने में मदद करती है एक तरह से, समझ रहे हो ना। मतलब एक पॉलिसी लगाई कि हाँ तुम इससे ज्यादा नहीं करोगे, तुम इससे ज्यादा नहीं करोगे, वो कह रहा नहीं मैं तो नहीं करूंगा, जाओ क्या कर लोगे। फिर आ जाता है अपना ये डीपीसीओ, ये इन्फोर्स कहती नहीं करोगे तो पेनल्टी पड़ जाएगी, चुपचाप से काम करो, ठीक है ना। तो ये दोनों में थोड़ा सा अंतर है जो ध्यान रखोगे। आगे आते हैं, currently one needs at least a diploma. आज की डेट में अब क्या हो चुका है, किसी को कम से कम डिप्लोमा चाहिए होगा फार्मेसी में to practice as a pharmacist. अगर आपको एज ए फार्मासिस्ट काम करना है तो कम से कम डिप्लोमा की डिग्री होनी चाहिए, ठीक है, डिप्लोमा होना चाहिए। मतलब provisions of the act are implemented through the pharmacy council of India. अब ये चीज फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया ने लागू कर दी है कि कम से कम डिप्लोमा होना चाहिए। The act requires individual states to establish state pharmacy council. अब ये एक्ट मजबूर करता है कि हर स्टेट अपना स्टेट फार्मेसी काउंसिल बनाए that are responsible for controlling and registering pharmacist in their respective state. और हर स्टेट अपने स्टेट में जो लोग फार्मेसी कर रहे हैं उनको रजिस्टर करे और उनको देखरेख करे, उनको कंट्रोल करे। बात समझ में आई? बात कर लेते हैं करंट स्टेटस, आज का स्टेटस क्या है। तो कह रहा है pharmacy education in our country has witness tremendous expansion. Tremendous मतलब बहुत ज्यादा, विटनेस मतलब उसने देखा है। फार्मेसी प्रोफेशन ने हमारी कंट्री में जबरदस्त तरीके से एक बदलाव, एक बढ़ाव, बढ़ोतरी देखी है इन लास्ट टू डिकेड, पिछले दो बीस सालों में। However, the standards in education have been eroded by rising tides of mediocrity. अब एकदम से बाढ़ आ गई ना, तुमने देखा होगा, ठीक है ना, जिस आज की डेट में हम लोग क्या कर रहे हैं, एग्जिट एग्जाम आ गया। क्या रीजन है इसका आने का? कोई तो रीजन होगा, अब तक नहीं था, अब क्यों आ गया है, ठीक है ना। तो एग्जिट एग्जाम जैसे कि हमने पहले भी बात डिसाइड करी है, एग्जिट एग्जाम जो बच्चे पढ़ रहे हैं कोई टेंशन नहीं है, वो मौज में है, भैया हम तो दे देंगे एग्जिट एग्जाम। जो लोग घर बैठ के कर रहे हैं, ठीक है ना, बस दिक्कत या डरने वाली बात उन बच्चों को है, ठीक है। अब यही सब चीजें कहीं ना कहीं से कंप्लेंट मिली, बहुत सारी चीजें आई, कहीं ना कहीं ये चीज समझ में आई कि फार्मेसी एजुकेशन कहीं ना कहीं उसका जो लेवल है वो गिरता जा रहा है, तब कहीं जाकर के ये एग्जाम को इंप्लीमेंट करने का सोचा जा रहा है। तो ठीक इसी तरीके से देखो क्या हो रहा है यहाँ पर, कह रहा है however the standards in education have been eroded, eroded मतलब घिस रहा है, राइजिंग टाइड्स ऑफ मेडियोसिटी, एक बाढ़ सी आ गई है जिसको देखो वही pharmacist. There is an urgent need to initiate an academic exercise aimed at attaining revamping of curriculum. तो यहां पर क्या था कि एक अर्जेंट जरूरत पड़ी कि एकेडमिक करिकुलम था उसको हम रिवाइज करें, ठीक है, एक उसको नया उसमें एक जान सी फूकें ताकि कुछ नया कर सकें, ठीक है ना। यहाँ पे हम ये भी समझ सकते हैं कि जो वही घिसा पिटा करिकुलम चल रहा था जिसकी वजह से जो फार्मासिस्ट थे वो उतनी नॉलेज थी, सीमित नॉलेज थी।
Keeping in pace with the current and emerging trends in the field of pharmacy. अब लगातार pharmacy के अंदर क्या सिनेरियो बदलता जा रहा है, वही घिसी पिटी चीजें पढ़ोगे तो नई चीजें आ गई वो कब समझोगे, तो उसको चलते हुए देखते हुए keeping the above point, keeping the above point PPR 2015 pharmacy practice regulation and ER 2020, अभी ER 2020 को सब लोग जानते हैं ना, education regulation 2020 have been introduced by PCI, ठीक है, पीसीआई के द्वारा ये लाया गया। अब इनके अंदर क्या-क्या था डिटेल में आएगा सेकंड उसमें pharmacy लॉ एंड एथिक्स में। We have today more than 6 lakhs pharmacist in the country, हमारी कंट्री में 6 लाख से ज्यादा फार्मासिस्ट हैं, of which 5 lakhs are in community pharmacy. देखो बेटा फिर आ गया, कम्युनिटी pharmacy क्या होती है अपने, है ना, जो जनरल भाषा में बोलते तो मेडिकल स्टोर, जो क्या होते हैं अपने मेडिकल स्टोर होते हैं, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, कम्युनिटी pharmacy बोलते हैं। डिप्लो है ना, लगभग 5 लाख से ज्यादा कहाँ मौजूद हैं, कम्युनिटी pharmacy मौजूद हैं। बाद बाकी सब लगे हुए हैं इधर उधर, कहीं ना कहीं सरकारी उसमें लगे हुए हैं, या रिसर्च में है या एकेडमिक में, इस तरह से हैं। Diploma holder largely handle the pharmacy, जो डिप्लोमा होल्डर्स होते हैं वो लार्जली हैंडल करते हैं pharmacy को, प्रोफेशन को, and providing a quality of pharmaceutical care is still a dream. जो डिप्लोमा होल्डर है वो pharmacy मतलब है ना, जो अपनी कम्युनिटी pharmacy वगैरह वहां चले जाते हैं। लेकिन जो आज की तारीख में हम क्या चाहते हैं, फार्मास्यूटिकल केयर। बेटा ये फार्मास्यूटिकल केयर अपने आप में एक बहुत बड़ा टर्म है, ठीक है। सेकेंड ईयर जब आएगी तब समझोगे फार्मास्यूटिकल केयर मतलब अल्टीमेटली हमारा उद्देश्य क्या है, पेशेंट का केयर, ठीक है ना। तो फार्मास्यूटिकल केयर कहीं ना कहीं वर्ड जुड़ा है पेशेंट के केयर से, तो वो फार्मासिस्ट के अंदर से अभी इस समय कहीं ना कहीं लैक है, मतलब वो जानता ही नहीं है कि हमारा मेन उद्देश्य दवाइयों को बेचना या कुछ और काम करना नहीं है। अगर आप pharmacy हैं और फार्मासिस्ट हैं, हॉस्पिटल pharmacy में है या कम्युनिटी pharmacy में है, तो आपका सबसे पहला उद्देश्य पेशेंट केयर होना चाहिए, ठीक है ना। तो स्टिल अ ड्रीम, वो आज भी एक ड्रीम है, हम लोग पेशेंट केयर से मतलब ही नहीं होता है, ठीक है। Now however significant development underway may change the situation. कुछ काफी सारी सिचुएशन चल रही है चेंज करने के लिए, जो सिचुएशन को बदल सकती हैं, जैसे कि इंक्रीज इन कंज्यूमर अवेयरनेस। आजकल कंज्यूमर को अवेयरनेस ज्यादा होती, होती चली जा रही है ना, जो भी कंज्यूमर मतलब हम लोग हैं, पेशेंट वगैरह हैं, उनको अवेयरनेस बढ़ती जा रही है। Awareness among the pharmacist on the need to provide direct patient care, देखो वही वाली बात आ गई। अब हमको समझ में आ रहा है कि हम फार्मासिस्ट हैं तो हमारा उद्देश्य पेशेंट केयर है, ये बात हमको समझ में आ रही है। हमारा उद्देश्य दवाइयों को बेचना ही नहीं रह गया है, दवाइयां देना ही नहीं रह गया है, पेशेंट का ध्यान भी रखना। पेशेंट केयर कैसे होती है, सारी चीजें आएंगी, कुछ यहाँ आएंगी, ठीक है ना, और कुछ तुम्हारी सेकंड ईयर में आएंगी। Entry of international players in community pharmacy and health insurance, ठीक है ना। इंटरनेशनल प्लेयर यानी कि विदेश जो, अ, डेवलप कंट्री है वहां पे कम्युनिटी pharmacy एक अलग ही चलती है, वहाँ पर एक अलग लेवल का हिसाब चलता है। कभी देखना जो pharmacy वगैरह रहती है वहाँ पर, अब विदेशों में कहीं मूवी में या यूट्यूब वगैरह देखना, वो अलग लेवल की रहती है। वो ऐसा लगता है कि मतलब ये तो ये कैसे, ये तो किसी मतलब होटल टाइप का रहता है, वहाँ पे अच्छी चीज़ें होती हैं। मतलब केयर करने से मतलब है कि वहाँ पे सारी चीज़ें एक तरह से छोटा मोटा क्लिनिक टाइप समझ लो, इस टाइप से रहता है, ठीक है ना। हेल्थ इंश्योरेंस का भी वहाँ पे रहता है matter. Increasing foreign direct investment in health industry, अब हेल्थ इंडस्ट्री में भी डायरेक्ट क्या आ रहा है, इन्वेस्टमेंट आ रहा है विदेशों से। Increase in awareness that quality pharmaceutical care can be delivered only by pharmacist trained in direct patient care. हम लोग जो फार्मास्यूटिकल केयर है उसको हम तभी डिलीवर कर सकते हैं, तभी दे सकते हैं अगर फार्मासिस्ट को ट्रेन किया जाए पेशेंट केयर के उद्देश्य से। किसके उद्देश्य से ट्रेन किया जाए? पेशेंट केयर के उद्देश्य से, कि पेशेंट केयर ही हमारा मेन उद्देश्य है। बात समझ में आ रही है? ओके, नाउ अब हम लोग देखते हैं एजुकेशनल प्रोग्राम्स या कोर्सेस इन इंडिया, कि आखिरकार इंडिया में कौन-कौन से एजुकेशनल प्रोग्राम्स और कोर्सेस हैं। तो क्या क्या कोर्सेज हैं? A variety of pharmacy degree programs are offered in India, है ना। इंडिया में काफी सारे pharmacy प्रोग्राम अवेलेबल हैं। कौन-कौन से हैं शायद कुछ तो पता ही होंगे तुम लोगों को, एक तो तुम लोग कर ही रहे हो, है ना। सबसे पहले सबसे छोटा डी फार्मा, देन उसके बाद आता है bachelor of pharmacy, then master of pharmacy M pharm, then master of science in pharmacy M S pharm कहा जाता है, then practice based doctor of pharmacy से फार्म डी कहा जाता है, ठीक है ना। इसकी बड़ी वैल्यू बेटा, ये छह साल का कोर्स रहता है, ठीक है ना, इसकी बड़ी वैल्यू है। ये मतलब अगर आप विदेश में जाना चाहते हैं, कभी डिस्कस करेंगे इसके बारे में, अमेरिका इस जगह पे, तो फार्म डी की बहुत ज़्यादा वैल्यू होती है। मतलब ये जो हायर कोर्सेज हैं, then doctor of philosophy in pharmacy PhD होती है। तो अगर आप विदेश में जाकर के, आप अगर ये सोच रहे हैं कि pharmacy से आप विदेश नहीं जा सकते हैं, तो ये कहीं ना कहीं एक तरह से इतना नहीं, लेकिन हाँ ये दो कोर्सेज ऐसे हैं जो आपको विदेश तक ले जाएंगे, एक अच्छी सैलरी, एक अच्छा इनकम देते हैं, ठीक है। आगे आते हैं, the entry point for D pharm, B pharm and pharm D program is 12 year of formal education in the science. कम से कम मिनिमम क्या है, 12 साल आपने कहां बिताए हो, स्कूल में बिताए हो। आगे आते हैं, आप क्या कह रहा है ये डिप्लोमा इन pharmacy, हम सबको पता है इसके बारे में क्या क्या, ये तो खुद ही लिख दोगे। D pharm program require minimum of 2 year of course followed by 500 hour of practical training, है ना, सबको पता है 2 साल का कोर्स है, 500 घंटे की ट्रेनिंग होगी, that should be completed within 3 month, 3 महीने के अंदर वो ट्रेनिंग बाद में पूरी होनी चाहिए, इन आइदर ए हॉस्पिटल और कम्युनिटी सेटिंग, या हॉस्पिटल या कम्युनिटी pharmacy कहीं ना कहीं पे पूरा होना चाहिए। Bachelor of pharmacy, the B pharm involve 4 year of study colleges affiliated with universities, ये भी यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड होते हैं, ये भी एफिलिएटेड होते हैं। Students holding B pharm degree can earn an M pharm degree in 2 year.
जो बी फार्म वाले हैं वो डायरेक्ट एम फार्म में एंट्री मिलती है और फिर एम फार्म उनकी दो साल की रह जाती है। Of which the second year is devoted to research, और उसमें भी सेकंड ईयर क्या है, रिसर्च पे सारा चला जाता है, ठीक है। एम फार्म की बात करें मास्टर इन pharmacy की, M Pharm programs on industrial pharmacy, quality assurance and pharmaceutical biotechnology have been introduced, है ना। जो एम फार्म के प्रोग्राम है किस किस पर है, इंडस्ट्रियल pharmacy, pharmacy है, क्वालिटी एश्योरेंस, बात करेंगे इसके बारे में, क्वालिटी एश्योरेंस क्या होता है, and pharmaceutical biotechnology have been introduced, ये आ चुके हैं to train the graduate pharmacist to provide clinical oriented services, ठीक है ना। हमको क्या करना है, जो बी फार्म है, ग्रेजुएट फार्मासिस्ट है, उनको ट्रेन किया जाता है क्लिनिकल ओरिएंटेड, है ना, क्लिनिकल में ट्रायल्स वगैरह चलते रहते हैं, क्लिनिक बेस पे उनको हमको ट्रेन करना है। The M Pharm programme in pharmacy practice was introduced at Jagat Guru Shri Shivaratriswara, यानी कि JSS college of pharmacy at Mysore in 1996 and at Ooty in 1997। तो ये बन जाता है तुम्हारे पास क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि कहां पर इंट्रोड्यूस हुए थे ये। Now M S pharm science वाली बात आ गई। There are 6 national institution of pharmaceutical education and research, NIPER इसे कहा जाता है, in India offering M S pharm, जहां पर ये कोर्स पढ़ाया जाता है, या एम टेक एम है ना फार्म में रहेगा, and higher level of degree. The NIPERs were created with the vision of NIPER, NIPERs को क्रिएट किया गया था ये सोच करके कि providing excellence in pharmacy and pharmacy related education. Excellence यहां से जो करेगा उसको एकदम एक्सीलेंट माना जाता है, ठीक है ना। Doctor of philosophy, PhD, students with M Pharm degree in any discipline, किसी भी डिसिप्लिन में हो, can work towards a PhD with additional minimum of 3 year of study and research. M Pharm के बाद वो क्या कर सकता है, 3 साल पीएचडी कर सकता है, ठीक है, उसमें जा सकता है ये। Then doctor of pharmacy pharm D, जो काफी बेटर कोर्स माना जाता है। The pharm D programme constitute 6 year of full time study, 6 साल का पूरा कोर्स रहेगा। The pharm D post baccalaureate कहा जाता है इसे प्रोग्राम, ठीक है, यानी कि, अ, स्नातक उत्तर कहा जाता है एक तरह से, स्नातक के बाद वाली programme is a 3 year programme, uh, programme is a three, the pharm D programme was introduce in 2008, ठीक है ना। एक्चुअली है क्या ये, अ, यहाँ पर थोड़ा सा वो हो गया है, फुल टाइम स्टडी 6 साल का होता है एक्चुअली ये, और इसमें क्या रहता है, एंट्री लेवल का पॉइंट रहता है, ठीक है ना। इसका डिटेल में करेंगे अभी, फिलहाल इसको यहीं पर रखते हैं। द प्रोग्राम इज अ, ठीक है, इसको काट देते हैं, ठीक है। 6 साल का होता है ये, इसमें और बातें करेंगे बाद में, 3 ईयर कैसे आया, कहाँ से आया, वो बातें बाद में करेंगे जब कोर्स के बारे में डिटेल में बात करेंगे। The pharm D programme was introduced in 2008 with the aim of producing pharmacist who had undergone extensive training, ठीक है ना। उद्देश्य क्या था इसका, जिसकी बहुत जबरदस्त ट्रेनिंग हो रखी हो इन प्रैक्टिस साइट, प्रैक्टिस के फील्ड में, and could provide pharmaceutical care to patient, और वो पूरी तरीके से फार्मास्यूटिकल केयर पेशेंट को दे सके। बस यही वजह है कि इसका जो स्कोप है अमेरिका वगैरह विदेशों में थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा, क्योंकि ये जो कोर्स होता है पूरी तरीके से कैसा है, फार्मास्यूटिकल केयर बेस्ड रहता है।
ठीक है, आगे आते हैं, growth of pharmacy education in India. अब इसकी ग्रोथ की बात कर लेते हैं थोड़ा सा, pharmacy एजुकेशन की बात तो हो गई कहीं ना कहीं। The prior to mid 1980 the growth of publicly funded institutions of higher education including pharmacy institution was very slow. 1980 से पहले की बात करें, 1980 तो काफी स्लो था, धीमा था। Until early 1980 there were 11 universities and 26 colleges offering pharmacy education at the bachelors and master level. ठीक है ना, लगभग 11 यूनिवर्सिटी और 26 कॉलेज थे जो pharmacy एजुकेशन दे रहे थे बैचलर और मास्टर लेवल पे। सिंस लेट 1980, यानी कि लगभग 80 खत्म होने वाला था, 90 का दशक स्टार्ट होने वाला था, ड्यू टू रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन, बहुत जबरदस्त इंडस्ट्री में रिवोल्यूशन हुआ in the pharmaceutical sector, pharmaceutical sector में, प्राइवेटाइजेशन एंड इकोनॉमिक ग्रोथ, ठीक है ना, pharmacy education has been developing faster in India than anywhere in the world. अब यहाँ पे जबरदस्त तरीके से फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री का ग्रोथ होता है, वहां पे बहुत ज्यादा डिमांड हो जाती है किसकी, फार्मासिस्ट की, यानी कि जो लोगों ने pharmacy कर रखी हो, तो उसकी वजह से यहाँ पर सबसे ज्यादा जबरदस्त तरीके से क्या हुआ, बहुत तेजी से हमारा pharmacy एजुकेशन ग्रो करता है। Most of the institution however are privately funded colleges and privately funded university. ज्यादातर इनमें से क्या है, प्राइवेटली फंडेड, प्राइवेट कॉलेज और यूनिवर्सिटीज होती है अपनी। The private sector which accounted for about 10% of the students admitted in the 1980, 1980 में प्राइवेट में जाने में कोई राजी नहीं था क्योंकि उसका स्कोप नहीं था। Now 91% of all pharmacy students admitted, अब लगभग 91% pharmacy स्टूडेंट प्राइवेट कॉलेजेस से ही क्या कर रहे हैं, pharmacy को कर रहे हैं। बात समझ में आ रही है? ठीक है, नेक्स्ट आते हैं फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री। अब थोड़ी सी इंडस्ट्री की बात कर लें हम लोग यहाँ पर। Pharmaceutical industry in India. The Indian pharmaceutical industry is the world's third largest by volume and fourteenth largest in terms of value. Value मतलब पैसा, वॉल्यूम मतलब कितना प्रोडक्शन दे रहा है वो। Total annual turnover of pharmaceutical was rupees two eight nine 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 eight crore for the year उन्नीस बीस के लिए इतने करोड़ रुपए का टर्नओवर था। ठीक है, total pharmaceutical exports and import, कितना भेजा और कितना मंगवाया, were the turn were the tune of rupees one four six, कितना एक्सपोर्ट किया one four six two six zero crore, और कितना इंपोर्ट किया four two nine four three crore. ठीक है ना, तो देखो फोर्टी टू थाउजेंड और वो वन लाख एक्सपोर्ट बहुत कर दिया भैया। ठीक है ना, तो काफी ज्यादा स्कोप है इसका। Major segments of the pharmaceutical industries are generic drug. Generic drug के बारे में बात करेंगे। जेनरिक ड्रग वो होती है जो पेटेंटेड नहीं होती। अब पेटेंट और जेनरिक ड्रग का जो डिफरेंस है, एक्चुअल डिफरेंस तुम लोग हम डिस्कस करेंगे इसको जब हम लोग पढ़ेंगे क्या, फार्माकोलॉजी, है ना, क्या पढ़ेंगे, फार्माकोलॉजी। कहाँ पढ़ेंगे, सेकेंड ईयर में पढ़ेंगे। ठीक है, तो जेनरिक ड्रग का बेसिक डिफरेंस समझ में आएगा। जेनरिक ड्रग छोटा सा बता दूं मैं, जेनरिक ड्रग जो तुम लोग सुने होगे कि मार्केट में सस्ती आती है, नकली नहीं होती है, लो क्वालिटी की नहीं होती है, इनका थेरेपेटिक इफेक्ट सेम होता है।
थेराप्यूटिक इफेक्ट, यानी कि जो काम वो उतना ही करेंगी, लेकिन किन वजहों से इसको कई बार हम लोग लो क्वालिटी का बोल देते हैं, वो सारा डिस्कशन होगा हमारा सेकंड ईयर में, ठीक है ना। OTC over the counter drug, Vicks है, मूव है, ये ओटीसी कहलाते हैं। एंड एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स, है ना, एपीआई, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स। तो जो मेजर सेगमेंट था हमारे फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री का, वो क्या-क्या बना रही थी? जेनरिक ड्रग बना रही थी, ओटीसी बना रही थी, ठीक है। एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट जैसे कि पैरासीटामोल में मेन इंग्रेडिएंट्स कौन है जो काम करेगा, वो बल्क ड्रग बना रही है, वैक्सीन बनाने में, कॉन्ट्रैक्ट रिसर्च, रिसर्च और मैन्युफैक्चरिंग, बायोसिमिलर्स, बायोसिमिलर्स मतलब ऐसे ड्रग्स जो हमारी बॉडी के केमिकल से बिल्कुल मिलते जुलते हैं, एंड बायोलॉजिकल्स, ठीक है। तो बायोलॉजिकल जो हमारी बॉडी में बायोलॉजिकल को जाके अफेक्ट करेंगे, हमारी बॉडी की बायोलॉजिकल जाकर के, ठीक है। तो ये इन, इन चीजों में, इन चीजों में क्या था, मेनली फोकस किया कर रही थी हमारी industry pharmaceutical. India has the second highest number of US FDA approved plant outside the US. India में यूएस के बाहर यूएस एफडीए अप्रूव्ड, यानी कि जो यूएस से अप्रूव्ड प्लांट्स हैं सबसे ज्यादा कहां है, सेकंड हाईएस्ट है इंडिया में, ठीक है। India is a global leader in supply of DPT. DPT global leader है, सबसे ज्यादा सप्लाई कर रहा है क्या, diphtheria, tetanus and pertussis. BCG, bacillus Calmette Guerin vaccine, है ना, बीसीजी जो अपना टीबी वगैरह में काम आता है, एंड मीजल्स वैक्सीन, इनमें ग्लोबल लीडर है, सबसे ज्यादा बना बना के बेच रहा है, ठीक है। India account for 60% of global vaccine, पूरी दुनिया में जो वैक्सीन बेची जा रही है उसका 60% इंडिया तक दे रही है। Production contribution, production contributing 40 to 70% of the WHO demand for diphtheria, tetanus and pertussis and bacillus, ठीक है, vaccine, and 90% of the WHO demand for the measles vaccine. तो WHO की डिमांड है उसका 40 से 70% इंडिया पूरी कर रही है इन दो वैक्सीन के लिए, और मीजल्स के लिए लगभग 90% ये बना के दे रही है। India is the largest provider of generic drug globally. Generic drug है ना, मैंने कहा ना सस्ती वाली दवाई है, जेनरिक मतलब सबसे ज्यादा बना के बेच रही है। एक्सेस टू अफोर्डेबल एचआईवी, अब जेनरिक सस्ती होती है तो इजीली जो एचआईवी पेशेंट होते हैं उनको महँगा नहीं पड़ता है, ठीक है। From, uh, from India is one of the greatest success stories in medicine, ठीक है ना, इनकी वजह से एचआईवी पेशेंट के पास बहुत इजीली क्या हुआ, मेडिसिन पहुँच पाई है। India is one of the biggest supplier of low cost vaccine, low cost vaccine का सबसे बड़ा सप्लायर है in the world. Because of the low pricing and high quality, India medicine are preferred world wide. इसकी क्या होती है, प्राइस लो होती है और क्वालिटी अच्छी होती है, इसीलिए पूरी दुनिया में इसको प्रीफर किया जाता है। Thereby rightly making the country the pharmacy of the world. अब ये दुनिया को क्या दे रहा है, ओहो, आह, एक मिनट, क्या टच हो जा रहा है, ओके, तो अब ये क्या कह रहा है, इसकी वजह से ये दुनिया में क्या कहला रहा है, फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड कहला रहा है। क्या कहला रहा है ये, pharmacy of the world. The pharma sector currently contributes to around 1.72% of the country GDP. पूरी कंट्री की जो जीडीपी है उसका 1.72% फार्मा सेक्टर से आ रहा है। India's pharmaceutical sector forms a major component of the country's foreign trade. Foreign trade मतलब जो एक्सचेंज वगैरह वही लेन देन, with attractive avenues and opportunities for investor. Avenue मतलब एक तरह से कह सकते हैं जगह है ना, एक अच्छी जगह और अपॉर्चुनिटी है किसके लिए, इन्वेस्टर के लिए। इंडिया में आकर के फॉरेन फॉरेनर्स क्या कर रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं। India supplies affordable and low cost generic drug to millions of people across the globe and operates a significant number of United States food and, अब देखो क्या कर रहा है, इंडिया सप्लाई कर रहा है affordable and low cost generic दवाइयां, है ना, जो इजीली, अ, सस्ती मिले और अच्छी दवाइयां अफोर्ड कर रहा है, और साथ साथ में एंड चला रहा है, ऑपरेट कर रहा है सिग्निफिकेंट नंबर, काफी ज्यादा मात्रा में United State Food and Drug Administration and World Health Organization good manufacturing practices compliant plant, यानी कि इन तीनों का मान्यता मिली हुई प्लांट्स को सबसे ज्यादा कहां चल रहे हैं, इंडिया में चल रहा है, काफी ज्यादा मात्रा में चल रहे हैं, ठीक है। India has occupied premier position among the pharmaceutical manufacturing countries of the world, है ना, क्योंकि अब देखो इन सब के द्वारा मान्यता प्राप्त, इंडिया की भी नहीं, इन सब के मान्यता प्राप्त वाले प्लांट चल रहे हैं, यानी कि ये सब लोग निगरानी रखे हैं प्लांट के ऊपर, ठीक है। अब इसकी वजह से क्या हो गया, इंडिया एक लीडिंग वो बन जाता है फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग में। India is third largest market for API, है ना। एपीआई क्या था, pharmaceutically active, active pharmaceutical ingredient globally, 8% share in the global API industry, 500 plus different APIs are manufactured in India and it contribute 57% of API to pre-qualified list of WHO. 50%, 57% pre-qualified, यानी कि ऐसी अभी तक लिस्ट में है कि हाँ ये दवाइयां आने वाली हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इंडिया का एक बहुत बड़ा मार्केट है, बहुत बड़ा शेयर है इस पूरी दुनिया में दवाइयों के मामले में। डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल्स की बात करें, the department of pharmaceutical was created on 1 July 2008 under the ministry of chemical and fertilizers with the objective to give greater focus and thrust on the development of pharmaceutical sector in country and to regulate various complexes issues related to pricing, availability of medicine at affordable prices. ठीक है, अब ये लाइन एक साथ होगी, इसको थोड़ा सा कट करना चाहिए था, तो मैं नोट्स में कोशिश करूंगा कि इसको पॉइंट्स में तोड़ दूं। डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल क्रिएट की जाती है 1 जुलाई 2008 को under the ministry of chemical and fertiliser with the objective. क्या क्या ऑब्जेक्टिव थे? पहला objective to give greatest focus and thrust on development of pharmaceuticals, ठीक है।
दूसरा क्या था, to regulate various complex issue related to the pricing and availability of medicine, ठीक है। ये किन किन इशू को ले-, लेकर के ये बनाया गया था, रिसर्च एंड डेवलपमेंट को लेकर के, protection of intellectual property rights, जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स है उनको प्रोटेक्ट करना है, and international commitment related to pharmaceuticals sector, जो इंटरनेशनल कमिटमेंट कर दिए हैं फार्मास्यूटिकल सेक्टर को लेकर के उसको भी देखरेख करनी थी, which require coordination with the other ministries. अब जरूरत थी कि दूसरी मिनिस्ट्री से भी इनका कोऑर्डिनेशन किया जाए, क्यों, फंडिंग की जरूरत पड़ती है, लेबर की जरूरत पड़ती है, बहुत सारी चीजें होती हैं इनकी जरूरत पड़ती है, तो उसके तहत ही डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल का गठन होता है। Now bureau of pharma PSU of India, PSU मतलब पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, ठीक है ना, यानी कि एक तरह से कह लो कि गवर्नमेंट की चीज है जिसको गवर्नमेंट चला रही है। Bureau of pharma PSU of India BPPI set up on 1 December 2008 by the department of pharmaceutical ministry of chemicals and fertiliser government of India with the objective to have focus, इसका भी ऑब्जेक्टिव था focus to empowerment structure to implement the Jan Aushadhi scheme, है ना, Jan Aushadhi scheme launched by department of pharmaceuticals, ठीक है ना। जो डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल्स जो पीछे था हमारे पास, इसने एक क्या था, जन औषधि स्कीम, हर एक के पास तक सस्ती और अच्छी दवाइयां पहुंचे, that is called Jan Aushadhi scheme, ठीक है ना। इसको समझने के लिए, इसकी देखरेख के लिए कहीं ना कहीं किसका, bureau of pharma PSU of India का क्या हुआ, गठन हुआ। अब public sector undertaking manufacturing unit of government of India, जो पब्लिक सेक्टर की यानी कि गवर्नमेंट की जो फैक्ट्रियां हैं खुद की, जो फ्री में दवाइयां बनाती है ना, बहुत सारी दवाइयां हैं, आ, जो कहाँ जाती हैं, जैसे कि अपने उसमें आती हैं, जो सरकारी अस्पताल हैं, जो अपने हॉस्पिटल्स हैं, जो आर्मी वाले हॉस्पिटल्स होते हैं, ठीक है, इनमें जाती है बहुत सारी। तो central public section undertaking, the department has 5 central public section undertaking under its administrative control, है ना। 5 ऐसी हैं फैक्ट्रियां कह लो या जिनके अंदर ये सारा काम होता है। Indian drug and pharmaceutical limited, ठीक है, हिंदुस्तान एंटीबायोटिक लिमिटेड पिंपरी में है ये, Karnataka antibiotics pharmaceuticals, Bengal chemicals pharmaceuticals और राजस्थान ड्रग्स एंड फार्मास्यूटिकल्स। तो ये सब चीजें थोड़ा सा क्या है, डाटा है बच्चों, ठीक है ना, हिस्ट्री है, हिस्ट्री में चीजें थोड़ी सी पकाऊ सी हो जाती हैं, लेकिन हमें पढ़ना पड़ेगा। मैं फिर कहूँगा हिस्ट्री को एकदम से मत पढ़ने बैठ जाना, कुछ खास खास चीजें निकालना, पांच पांच चीजें जोड़ते चले जाना, और अगर पेपर में क्वेश्चन आता है राइट डाउन द हिस्ट्री, वो पांच पांच चीजें पांच जगह से जोड़ोगे तो तुम्हारा अच्छा खासा पेपर तैयार हो जाएगा। हिस्ट्री को मतलब ये नहीं होता कि एकदम रटने बैठ गए, बात समझ में आ रही है नाउ, ठीक है। लास्ट में देखते हैं हम लोग प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना पीएमबीजेपी, ठीक है। The branded generic medicine are sold at significantly higher price, जो ब्रांडेड मेडिसिन होती है उनका प्राइस काफी हाई होता है then there unbranded generic equivalent. हम सबको पता है, सबको पता होगा जेनरिक मेडिसिन और ब्रांडेड मेडिसिन। तो जेनरिक नकली नहीं होती, लोकल नहीं होती, फिर बता रहा हूं, लेकिन हाँ कुछ चीजें होती हैं जिसको समझेंगे हम लोग सेकेंड ईयर में। तो उसके मुकाबले ब्रांडेड का प्राइस काफी हाई होता है। Though are identical in the therapeutic value, अब वो कह रहा है थेरेपेटिक वैल्यू, चिकित्सिक वैल्यू, जो उसका इफेक्ट है उसके मुकाबले में जो मेन कंटेंट है वो तो सेम ही है, लेकिन उसके बाद भी एक दवाई महंगी है, एक दवाई सस्ती है।
With an objective of making quality generic medicine, ठीक है, available at affordable price to all, all specially for the poor and the deprived. Deprived मतलब जिनके पास चीजें नहीं है, चीजें छिन चुकी हैं, उनके पास खाने पीने का साधन नहीं है, डिप्राइव्ड वन। तो यानी कि सीधी बात वो कहना चाह रहा है एक अच्छी और, आ, गुड क्वालिटी की मेडिसिन जो कि अफोर्डेबल प्राइस में मिल सके उन लोगों को जो गरीब हैं और या जो चीजों से वंचित हैं, ठीक है। प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना was launched by department in the year 2008, 2008 में लॉन्च हो गई थी ये। अंडर दिस स्कीम केंद्रस, uh, dedicated, uh, under this scheme dedicated outlets known as प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र। तो डेडिकेटेड आउटलेट, आउटलेट मतलब जहां पे दवाइयां मिलेंगी, ऐसे उनको केंद्र कहा गया। Are operated, are opened all over the country, पूरी कंट्री में खुले ये, to provide generic medicine to the masses, ठीक है ना। जैसे कि एक तरह से हमारा समझ लो राशन की दुकानें पूरी ऑल ओवर इंडिया में है, वैसे ही ये दवाइयों की दुकानें ऑल ओवर इंडिया। अपने अपने डिस्ट्रिक्ट में पता करने की कोशिश करना कि कहाँ पर है, ठीक है। अपने डिस्ट्रिक्ट में पता करना कि ये मेडिसिन है या नहीं है, अगर है तो कहाँ पर है, चार लोगों को बताओ कि भैया यहाँ चले जाओ, जन औषधि केंद्र है ये। बात समझ में आई है। इसके साइलेंट फीचर की बात कर लें, the scheme has been approved for continuation with the financial outlay of rupees four ninety crore, 490 crore का खर्चा फॉर द पीरियड फ्रॉम 220 से 221 टू 24 से 25, है ना। इस समय थोड़ा सा ज्यादा जोर पकड़ा था जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है, ठीक है। The target is to open 10,500 PMJP, मतलब कि लॉन्च तो कर दिया गया 2008 में, लेकिन उसके ऊपर उतना जोर नहीं दिया गया। अब आज के टाइम पे एक टारगेट रखा गया है, इतना रुपया इसके ऊपर खर्च किया जा रहा है कि 20 से 21 से लेकर 24 25, यानी 5 सालों में इतनी केंद्र खोल दिए जाएंगे in all over the country by March 2025। It has also been decided to enhance the product basket. Product basket मतलब उसके अंदर दवाइयों की संख्या बढ़ाई जाएगी। जैसे मान लो हो सकता है आज के टाइम पे इन जन औषधि केंद्र में 50 तरह की दवाइयां दी जानी है, फिर कहा जा रहा है 50 नहीं है, इनको 100 तरह की दवाइयां, यानी कि और लेवल बढ़ाया जा रहा है, ठीक है। टू टू थाउजेंड मेडिसिन, मैं तो पचास सौ की बात कर रहा हूं, 2000 medicine and 300 surgicals by March 2025, यानी कि दवाइयों का रेंज भी बढ़ाई जाएगी इसके अंदर, सोचा जा रहा है 2025 तक। बात समझ में आ रही है? तो ये था हमारे पास हिस्ट्री की कुछ बातें। और सबसे जरूरी बात माइंड Nurture ऐप के बारे में सबको पता होगा, जिन लोगों को नहीं पता, जो लोग लेक्चर मेरा पहली बार देख रहे हैं समझ लें, माइंड Nurture ऐप प्ले स्टोर पे आ चुका है, available at play store. Link मैं इसका डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। ऐप में आपको क्या-क्या मिलेगा, ढेर सारे क्वेश्चन मिलने वाले हैं प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। मैं बता दूं वहां पर आपको क्या-क्या स्पेशल चीजें मिलने वाली हैं, ठीक है। नोट्स और लेक्चर्स यूट्यूब पे भी रहेंगे, वहां पे भी रहेंगे। उसके अलावा 1 मार्क्स क्वेश्चन क्या-क्या इंपॉर्टेंट है, 2 marks question, 3 marks question, 5 marks question, यही तुम्हारा पैटर्न हो गया अब किसका, d.Pharm के d.Pharm एग्जाम का यही पैटर्न है। 1 मार्क्स में बेटा तुम्हारे क्या है, MCQ and fill in the blanks.
ये दोनों चीजें यहाँ आएँगी तुम्हारे पास इस वाले में। Then live classes for doubt, जो डाउट होंगे मैं यहाँ पे पूरा अपना प्रोसीजर डालूँगा कि कब कब कौन कौन सी क्लास चलेंगी और फिर उसके हिसाब से जो डाउट क्लास होंगी वो चलेंगे, बाकायदा बच्चों के बैच बन जाएँगे, ठीक है। जैसा भी होगा बच्चों के बैच बन के मैं रोज शाम को डाउट क्लास के लिए सामने आऊँगा। एमसीक्यू जो कि d pharm and exit exam के बेस्ड होंगे, यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं ढेर सारे एमसीक्यू, यानी कि लास्ट में जाके डर नहीं रहेगा कि यार हमने पढ़ा नहीं कि ये नहीं किया, ठीक है ना। हाथ में मोबाइल है, कहीं पे भी घूमते फिरते कहीं जा रहे हो, सफर कर रहे हो, अपना एमसीक्यू लगाते चले जाओ, ठीक है ना। उसके बाद फिल इन द ब्लैंक्स मैंने बताया। और सबसे बड़ी बात बेटा, routine test for D pharm exit exam, D pharm और एग्जिट एग्जाम दोनों के लिए क्या होने वाला, रूटीन टेस्ट। तो रूटीन टेस्ट का बेटा बताऊँ मैं कैसा रहेगा, जैसे कि आप लोगों का मान लो चैप्टर नंबर वन खत्म हो गया, इसका टेस्ट हुआ, बात समझना बहुत ध्यान से। फिर चैप्टर नंबर टू इसका टेस्ट हुआ, फिर होगा एक टेस्ट नंबर थ्री जिसमें चैप्टर नंबर वन प्लस टू दोनों का टेस्ट होगा, फिर चैप्टर नंबर थ्री, फिर एक टेस्ट होगा जिसमें चैप्टर नंबर वन प्लस टू प्लस थ्री। हम लोग इस तरह सीक्वेंस में चलेंगे, इससे क्या है आपकी तैयारी नहीं छूटेगी। सेम तुम्हारा रहेगा एमसीक्यू के पैटर्न पे, एमसीक्यू के टेस्ट भी इसी तरह से रहेंगे, तो तुम्हारी तैयारी लगातार होती चलेगी। और अब भी अगर कोई डाउट है तो उसके बाद मैं नंबर अपना ओपन कर दिया है, मेरे को कॉल करें, हिचके नहीं बिल्कुल भी। कहीं कोई डाउट है ऐप को लेकर के या पढ़ाई को लेकर के कि कैसे क्या रहेगा, मुझको कॉल करें, ठीक है, समझें कि ऐप में क्या क्या मिलेगा, उससे क्या क्या आपको बेनिफिट होने वाले हैं। क्लियर है? तो क्या करना है, रिवाइज करना है चीज़ों को, पढ़ना है, और जो तरीके बता रहा हूं मैं, ठीक है, ये सब चीज़ें समझेंगे भी हम लोग जब लाइव क्लास में आएंगे वहां पे भी डिस्कस करेंगे चीज़ों को कैसे कैसे और अच्छे से हम पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। तो पढ़ते रहो और रिवाइज करते रहो, बिना रिवीजन के लाइफ में किसी भी चीज़ में सिलेक्शन नहीं मिलेगा। रिवीजन ही है सिलेक्शन। लाइफ में कोई भी चीज़ है, कोई भी चीज़, मैं एग्जाम की बात नहीं कर रहा, सिलेक्शन मतलब आप कोई भी चीज़ चाह रहे हो, कोई भी चीज़ लाइफ में आपने सोचा कि मेरे को ये पाना है, सपोज तुमने सोचा है मेरे को एक कार पानी है, तो रिवीजन करना पड़ेगा। रिवीजन इन द सेंस आपको अपने काम पर मेहनत करनी पड़ेगी, बार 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 बार। तो रिवीजन ही है सिलेक्शन। लाइफ का फंडा है, जितना ज्यादा मेहनत उतना अच्छा सिलेक्शन, यानी कि उतनी अच्छी अचीवमेंट। तो करोगे ना revision, good, all the best.